गैस अगर आप भी हैं मेरी तरह यूटूबर तो ये वीडियो आगे काम की हो सकती है गैस आप लो कभी ना कभी यूटूब चैनल के हैक होने के बारे में जरूर सुने होंगे और क्या आपको पता है कि आखिर में ये सब हैकर्स करते कैसे हैं और हम अपने यूटूब चैनल को कैसे सेक्यूर कर सकते हैं सब इस वीडियो में बताऊंगा सु वीडियो को एंट तक जरूर देखिए गया सुभेलो का इस मैं हूँ रोहित और हमारे चैनल पर आपका बहुत स्वागत है आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़े बताऊंगा जिससे आप अपने चैनल को हैक होने से बचा सकते हैं मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा जो की यूटूब के अफडेट में भी बताया गया है इससे आज की वीडियो में समझाने की कोसिस करूँगा यह चीज़े आप समझने के बाद आप फॉलो ज़रूर करिएगा इससे कोई भी आपको चैनल हैक ना कर पाए तो चलिए आज की वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले बात करेंगे पहले इस टेप की जो पहला एक श्टेप YouTube में मताया है उसमें चार पॉइंट दिए गये है पहला पॉइंट यह है कि आप अपने पास्वर्ट को श्टॉंग बनाए और श्टॉंग पासवर्ट हम कैसे बनाएंगे तो पास्वर्ट मिलिवो आठ चरएक्टर का होना चाहती है उसमें special character का यूज़ करें, symbol का यूज़ करें और जो alphabet यूज़ करते हैं ABCD उसमें small और capital दोनों का यूज़ करें आप इसके साथ ही numbers का भी यूज़ करें पर हाँ simple number यूज़ ना करें जैसे की 1,2,3 या फिर 1,2,3,4 दूसरा point ये है कि आप अपने password को hackers से protect करें माल लीज़े आप किसी unknown website में जाते हैं और अपना Gmail ID लिंग करते हैं तो उसे एक बार की चेक कर लें कि क्या ये हमारे का है या नहीं और गलती से अगर आपने क्लिक कर लिया है तो password को change कर दें ताकि hackers से protect रह सकें तीसरा point ये है guys कि आप अपने password को manage करें अगर आप Google Chrome यूज़ करते हैं तो Google Chrome में एक password manager होता है जो आपको guide करता है एक strong password बनाने के लिए जिसके help से आप एक strong password बना सकते हैं और चौथा point ये है कि आप अपने password को कभी भी share ना करें नहीं किसी दोस्त को दे और नहीं किसी online website में share करें इस अब बात करते हैं दूसरे step की दूसरे step में भी कुछ tips YouTube ने दिये हैं सबसे पहला tip है कि जब आप recovery email add करते हैं तो उस पर भी नजल रखें कि कहीं कोई suspicious activity तो नहीं हो रही है और अगर हो रही है तो आप उसे जल्दी से update कर लें दूसरा tip यह है कि आप अपना two step verification on करके रखें तीसरा tip यह है कि आप अगर किसी वेक्ति को आपने access दे रखा है चाहे वो आपके team member हो सकता है और अगर आपको लगता है कि कुछ suspicious है तो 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 उसके access को remove कर दे चौथा tip YouTube में यह बताई गई है कि अगर आपने किसी app से या फिर website में login करने के लिए email id से access दे दिया है तो उसको remove जरूर करें और पाच्वा tip YouTube में यह दिया है कि आप जो भी apps यूज करते हैं उसे समय समय पर update करते रहें कि नहीं जब आप update करते हैं तो जो नए security page होते हैं वो भी update हो जाते हैं और गैस अब जान लेते हैं तीसरा step क्या है तो तीसरे step में 3 पॉइंट है पहला point यह है कि अगर आपके पास कोई suspicious request आती है तो उसे avoid जरूर करें जैसे माल लीजे आपके पास कुछ इस तरह की request आती है इसमें आपके Google account वो data को access करने की request होती है तो आपको बिल्कुल भी allow नहीं करना है अगर आप allow कर देंगे तो आपका account hack हो सकता है और आपके जो भी data है उसका भी misuse हो सकता है इसलिए आपको permission नहीं देना है अब यहां पर दूसरा जो tip है वो यह है कि जितने भी ऐसे website link होते हैं जो suspicious या फिर unknown होते हैं उस पर आपको click नहीं करना है या फिर कोई unwanted software होते हैं उसमें login नहीं करना जैसे माल लीजे कोई software है उसका crack version जो की free में आपको मिल जाएंगे इन सभी software में ऐसे virus होते हैं जो आप यूजर ID और password को capture कर लेते हैं जिससे अपको account hack होने का डर बना रहता है इसलिए आपको ऐसे किसी भी unknown app से या फिर link पर click नहीं करना है और अगर आप गलती से भी click कर दिये तो इतना जल्दी हो सके अपना user ID का password change कर दें यहां पर YouTube में तीसरी tip यह दी है कि लोग आपको phishing क जरिये फसाते हैं उसके बाद आपको channel hack करते हैं YouTube ने कहा है कि जब भी आपको लगए कि कोई phishing activity आपके साथ कर रहा है तो आप तुरंत रिपोर्ट करें ताकि Google तुरंत उस पर एक्सान ले सके यह थी कुछ tips जिससे आप follow करके अपने YouTube चैनल को secure कर सकते हैं और hackers से अपने चैनल और अपने Google अकाउंट को hack होने से बचा सकते हैं वीडियो अगर useful लेगी तो वीडियो को like कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ लोग शेयर करिएगा और ऐसे YouTube से जोड़ी informative वीडियो टेक केर